हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। सभी कैसे हो? मस्त होंगे, घर पे मौज कर रहे होंगे। तो गाइज मैंने <clears throat> अभी मैं मॉर्निंग ड्यूटी आया हूँ। तो अभी ड्यूटी आने के बाद मैंने सोचा एक ब्रीफिंग लूँ स्टाफ की और मैं सभी को बताऊँ कि मैं फ़िलहाल कहाँ हूँ। मेरे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि आप कहाँ हो मोनू भैया, कहाँ क्या कर रहे हो। तो मैं बता दूँ आपको कि मैं होटल सासा रिसोर्ट कोटा में वन ईयर से housekeeping सीनियर सुपरवाइज़र की जॉब कर रहा हूँ और मैंने वन ईयर्स housekeeping डिप्लोमा भी किया है और फ़िलहाल यहाँ पे मैं जॉब कर रहा हूँ सीनियर सुपरवाइज़र की। तो मैं अभी ड्यूटी में एक्चुअली आया हूँ। तो मैंने अभी प्रॉपर्टी का राउंड लिया, नाइट शिफ्ट को मैंने जो उनका काम था वो दे दिया है कि भी तुम्हारा ये काम पेंडिंग है, आप ये काम करके आप जाइए, और मॉर्निंग शिफ्ट का <clears throat> स्टार्ट कर दिया। तो मैं आपको बता दूँ कि मॉर्निंग ब्रीफिंग कैसे ली जाती है और एक सुपरवाइज़र की जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, आप अपनी टीम के साथ कैसे कोऑर्डिनेट करता है, क्या बताता है। अगर आपकी मॉर्निंग ब्रीफिंग ही सही नहीं है, अगर आपका स्टेटस ही सही नहीं है कि आपको आज करना क्या है, तो आप टाइम से घर भी नहीं जा पाओगे। और एक सुपरवाइज़र <clears throat> टीम के साथ कैसे कोऑर्डिनेट करता है मैं आपको दिखाता हूँ। और ब्रीफिंग के टाइम में ही स्टाफ की ग्रूमिंग चीज चेक की जाती है और ब्रीफिंग के टाइम में ही स्टाफ की जो प्रॉब्लम हुई है, कोई नाइट शिफ्ट में कोई कंप्लेंट हुई है, तो वो भी सॉर्ट आउट अपने एक्सपीरियंस से, अपने बिहाफ से उसको सॉर्ट आउट किया जाता है। तो मैं बता दूँ आपको, एक सुपरवाइज़र का काम होता है कि मॉर्निंग में हमेशा ड्यूटी से 20 मिनट पहले आना, पूरी प्रॉपर्टी का राउंड लेना। अगर नाइट शिफ्ट ने कोई काम छोड़ा है तो उसको बोलना कि भैया तुम्हारा ये काम है, ये करके और उसके बाद मॉर्निंग शिफ्ट को हैंड ओवर देके और आप चले जाइए। तो और फिर housekeeping supervisor ब्रीफिंग लेता है। ब्रीफिंग के टाइम में ही ग्रूमिंग चेक की जा कर, करते हैं। ग्रूमिंग, ग्रूमिंग चेक करने के बाद में अगर कोई बंदा ग्रूमिंग में नहीं है, अगर उसकी भाई यूनिफॉर्म में नहीं है या वो सेविंग करके नहीं आ रहा है या वो सूप पॉलिश करके नहीं आ रहा, अगर उसको कोई प्रॉब्लम है तो उसी टाइम मॉर्निंग ब्रीफिंग के टाइम में उसकी सॉर्ट आउट किया जाता है। अगर कोई नहीं आ रहा ग्रूमिंग में, सेविंग करके नहीं आ रहा, तो उसको बोलिए आप बैक एरिया में जाइए, आप सूप पॉलिश करके आइए। अगर आप ड्रेस यूनिफॉर्म में नहीं हो तो उसको बोलिए कि आप housekeeping स्टोर में जाके आप ग्रूमिंग में आइए, ठीक है। अगर <clears throat> कोई बंदा रूल फॉलो नहीं कर रहा है तो उसको ड्यूटी से आप भेज दीजिए, अब भी आप जाइए। एक दो दिन प्रॉब्लम होगी लेकिन उसके बाद में बिल्कुल सब सही हो जाएगा और स्टाफ को भी पता चल जाएगा अब ग्रूमिंग की इम्पोर्टेंट क्या होती है। तो अभी मैं लेके दिखाता हूँ आपको ब्रीफिंग, ब्रीफिंग कैसे ली जाती है। और ब्रीफिंग के टाइम में बताया जाता है आज के अराइवर कितने हैं, इन हाउस गेस्ट कौन है, वीवीआईपी गेस्ट कौन है और लॉन्ग स्टे गेस्ट कौन है, आज हमारे बैंकेट में क्या फंक्शन है, अगर कोई नाइट में कोई कंप्लेंट हुई है तो उसको भी सॉर्ट आउट किया जाता है। तो चलो दोस्तों मैं आपको लेके दिखाता हूँ मॉर्निंग ब्रीफिंग कैसे ली जाती है। तो अभी देखना आप कैसे ली जाती है, मैं आपको दिखाता हूँ। और किसी भी भाई को अगर housekeeping से लेके कोई भी आपको कुछ डाउट हो या कुछ पूछना हो तो कमेंट में आप ज़रूर बताइए। मेरा एक खुद का चैनल है जो मैंने बना रखा है, मतलब उसमें मैंने होटल मैनेजमेंट की बहुत सारी बातें बता रखी है। जितना मुझे एक्सपीरियंस है, जितना मैंने सीखा है, वो मैंने शेयर कर रखा है। तो मेरा चैनल है success in housekeeping by Monu Singh, ठीक है। तो मैं अभी आपको ब्रीफिंग लेके दिखाता हूँ, देखिए आप कैसे ली जाती है। Okay, take care.